नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पे पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया की हलचल पर हम आपके साथ मिलकर बनाए रखते हैं पैनी नजर। आज के कार्यक्रम में तीन अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर हम करेंगे चर्चा। पहली Myanmar से। भारत का पड़ोसी देश Myanmar पिछले एक साल से जबरदस्त सैनिक तानाशाही को झेल रहा है। वहां पर सैनिक शासन Junta ने चार राजनीतिक कैदियों को मौत के घाट उतार दिया। दुनिया भर से इसके विरोध में आवाजें उठी, लेकिन भारत ने साधी रही चुप्पी। दूसरी खबर Ukraine युद्ध से। चौबीस फरवरी से शुरू हुआ यह युद्ध पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में ले चुका है और इसमें राहत की एक बानगी देखने को मिली बाईस जुलाई को, जब एक समझौता हुआ कि Ukraine से जो गेहूं है, बड़े पैमाने पे जो गेहूं जमा है वहां पर, उसके आयात का एक रास्ता निकाला गया। इसमें तुर्की, Ukraine, संयुक्त राष्ट्र संघ शामिल हुए। रूस ने सहमति दी लगाई। ओडिशा बंदरगाह सहित दो और बंदरगाहों से गेहूं का आयात होना है। इसी बीच जो दूसरी खबर है वह यह कि Europe गैस की राशनिंग की तरफ जा रहा है, जिस पर हम बात करेंगे विस्तार में। तीसरी खबर पड़ोसी देश Sri Lanka से, जहां बेहद जुझारू जन आंदोलन के बाद वहां के राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे को भागना पड़ा। वह इस समय सिंगापुर में हैं और खबर यह है कि वह वापस आएंगे। क्या होगा Sri Lanka में, इस पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि Myanmar में क्या हो रहा है। वहां चार राजनीतिक कैदियों को मौत के घाट उतार दिया गया। Myanmar में सैनिक तानाशाही है, जिसकी कमान सेना के commander in chief general Min Aung Hlaing के हाथ में है। वह और उनके Junta यानी सैन्य नेताओं का ग्रुप पूरे देश पर शासन कर रहा है। Junta ने चार राजनीतिक एक्टिविस्ट को मौत की सजा सुनाई, सीक्रेट ट्रायल किया और उन्हें मार डाला। जब यह सब कुछ हो रहा था, पूरी दुनिया में इसके खिलाफ बहुत तगड़ी आवाजें उठ रही थीं। अपील की जा रही थी कि इन लोगों की हत्याएं ना की जाएं। जो लोगों को मार डाला गया उनमें से दो बहुत अहम ऐसे चेहरे हैं जो लोकतंत्र को बचाने के लिए जो आंदोलन चला उसमें सक्रिय थे। जाने माने चेहरे में कामिन यू हैं, जिन्हें जिमी रे के नाम से जाना जाता था, और पूर्व मंत्री व हिप हॉप म्यूजिशियन फियो जिया था। दोनों अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त एक्टिविस्ट थे।
लोकतंत्र को बचाने के लिए जो जुझारू आंदोलन Myanmar में खड़ा हुआ था उसके बड़ा चेहरा थे। इस तरह से इन दोनों एक्टिविस्ट को, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट को निशाने पे लिया गया और तमाम अंतर्राष्ट्रीय विरोधों को दरकिनार करके मौत के घाट उतार दिया गया। उसने Junta के खिलाफ एक अंतर्राष्ट्रीय आक्रोश पैदा किया है। इनके साथ दो और लोगों को भी मौत के घाट उतारा गया। उनका नाम है एच एम ऑन और ओंग थुरा जॉ। ये लोग भी राजनीतिक रूप से सक्रिय थे और सैन्य शासन इन्हें अपने शत्रु खेमे का समझ रहा था। हमें याद रखना चाहिए कि Myanmar में पिछले एक साल में जब से सैनिक तख्ता पलट हुआ है तब से लेकर अभी तक चुन चुनकर राजनीतिक विरोधियों को निशाने पे लिया जा रहा है, उन्हें घर में नजरबंद किया जा रहा है। और जिस तरह से इन चार लोगों को मौत की सजा सुनाई गई, मौत के घाट उतार दिया गया, उसने एक बात बहुत साफ कर दी है कि जो शर्मनाक क्रूर शासन चल रहा है वह किसी भी दबाव के आगे झुकने को तैयार नहीं है। यहां बेहद चिंता की बात यह है कि भारत, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खुद को लोकतंत्र का रक्षक, विश्वगुरु होने का दम भरता है, उसने Junta की इस क्रूरतापूर्ण कार्रवाई के खिलाफ एक शब्द नहीं कहा। आखिर क्यों चुप्पी साध रखी है भारत ने? Ukraine युद्ध पर जो डेवलपमेंट्स हैं, जिस तरह से ओडेसा बंदरगाह से जो गेहूं जाना है, इसी बीच जो पच्चीस तारीख को वहां पर रूस का मिसाइल हमला हुआ और किस तरह से यह युद्ध Europe को गहरे ठंड में ढकेल रहा है, इस पर हम बात करेंगे prabir purkayastha से। प्रबीर, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जो Ukraine युद्ध चल रहा है चौबीस फरवरी से, उसमें एक बहुत अहम पड़ाव बाईस जुलाई को आया, जब तुर्की, संयुक्त राष्ट्र संघ और रूस और Ukraine साथ आए और उन्होंने एक तरह से समझौता ये किया कि सारा आ, सारे लोग मिलकर जो बड़े पैमाने पे अनाज ओडेसा बंदरगाह में है उसका बाहर निकालने का एक रास्ता खोजा गया और एक सौ बीस दिन तक ये पूरी अवधि दी गई जिसमें वहां से बाहर जाएगा, क्योंकि दुनिया बहुत शिद्दत से इंतजार कर रही थी गेहूं फर्टिलाइजर को लेकर जो संकट था उसे निपटाने में। उसके बाद पच्चीस जुलाई को रूस का हमला होता है वहां पर और उसके बाद यह दिखाना की कोशिश होती है, बात होती है कि जो समझौता था वह टूट गया। आ, क्या स्थिति है, आप कैसे देखते हैं इस पूरे घटनाक्रम को?
पहली बात तो है कि इसमें दो चुक्ति, दो एग्रीमेंट हुआ है। एक तो Ukraine, तुर्की और यूनाइटेड नेशंस के बीच में, जिसमें रूस की भी शिरकत था पर दस्तखत नहीं है, क्योंकि Ukraine ने कहा हम उनके साथ एग्रीमेंट नहीं करेंगे। तो उसमें Ukraine के जो पोर्ट्स है, तीन पोर्ट की बात हुई है, ओडेसा उसमें है, वहां से गेहूं अनाज जो है उसकी एक्सपोर्ट की बात हुई है। जो आप कह रहे हैं कि दुनिया में इसकी काफी इंतजार था क्योंकि गेहूं का दाम, अनाज का दाम बढ़ रहा है अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में। दूसरी बात जो है, रूस रूस Ukraine से भी ज्यादा गेहूं अनाज सप्लाई करता है अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में, उसके ऊपर भी जो सैंक्शंस के वजह से वो नहीं कर पा रहा था, वो सैंक्शन भी बातचीत हुई है कि यूरोपियन यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स की जो सैंक्शन है, खास तौर से यूरोपियन यूनियन और यूनाइटेड किंगडम की एक्चुअली, तो वो सैंक्शंस भी हटाए दिए जाएंगे, कम से कम उनके जहाजों पे, उनकी इंश्योरेंस पे और उनकी बैंक की ट्रांसफर जो जरूरी है इन अनाज की सप्लाई के लिए, ये हटा लिए जाएंगे। क्योंकि अनाज पर सैंक्शन नहीं था, फर्टिलाइजर पर सैंक्शन नहीं था, हालांकि बेलारूस में है पर Russia पर नहीं था, पर जिस तरह से दूसरे सैंक्शंस चल रहे थे उसके जरिए उनको एक्सपोर्ट करना भी संभव नहीं हो रहा था। तो दुनिया के लिए अच्छी खबर है, रूस करीब पंद्रह प्रतिशत सप्लाई करता गेहूं दुनिया को, Ukraine करीब आठ दस प्रतिशत सप्लाई करता, तो ये अच्छी बात है Ukraine के लिए। और भी इसीलिए जरूरी है कि उनका फसल काटने का वक्त आ गया है और उसको स्टोर करने के लिए जो ग्रेन की जो अभी स्टोरेज है उसको खाली करना जरूरी है।
जी,
तो इसीलिए भी Ukraine पर दबाव था कि वो इस चीज को मान ले और यहाँ से आपके एक्सपोर्ट वो शुरू हो पाए। तो लगता है कि ये शुरू होने वाला है। तीन जहाज का Ukraine कर चुका है घोषणा, जिनको बाहर ले जाया जाएगा माइन फील्ड के अंदर से, उसकी चैनल तैयार की जाएगी, तुर्की उस पर मदद करेगा और तुर्की की निगरानी में ये जहाज जाएगी बाहर और उसको देखी जाएगी कि सचमुच क्या जा रहा है और जब खाली होगा तो क्या आ रहा है।
सारी की सारी चीजें। जी
दोनों की तुर्की पर जिम्मेदारी है बीच बचाव करने की, ऑनेस्ट ब्रोकर के नाम हिसाब से, कि वो इसकी देख रेख करेगी ताकि रूस की जो स, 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 ये है संदेह है कि इस पे Ukraine और कुछ माल लाएगा और कुछ करेगा, वेपन्स लाएगा, ये नहीं है। और Ukraine की तरफ से भी ये होगा कि तुर्की देख रहा है, रूस नहीं। तो ये दो चीज इसकी एग्रीमेंट में है। रूस से भी लगता है कि शायद एक्सपोर्ट शुरू होगा, देखनी पड़ेगी यूरोपियन यूनियन यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड स्टेट्स जो बैंक के ऊपर सैंक्शंस वगैरह किए हैं, जहाज़ों पे सैंक्शंस किए हैं, इंश्योरेंस पे सैंक्शंस किए हैं, उसको उठाते हैं या नहीं उठाते हैं, उठाने के बाद भी क्या रिस्पॉन्स होता इन चीज़ों का, ये देखने की अभी अवसर है। आपने
जी, और इसी बीच हाँ जो ये हमला हुआ है इसे लेकर भी काफ़ी हंगामा है कि ये संधि तोड़ी गई है। जो संधि है उसमें क्या रूस का जो कदम है वो किस तरह से देखा जाना चाहिए?
देखिए, संधि तो बड़ा साफ है कि ग्रेन एक्सपोर्ट की इंफ्रास्ट्रक्चर जहाजों पे हमला नहीं होगा और युद्ध विराम की ओडेसा में कोई घोषणा नहीं है, न कि चुक्ति में इसकी कोई अंदेशा है। तो ये कहना कि ओडेसा पर कोई भी हमला होगा वो चुक्ति के विपरीत होगा, वो सही नहीं होगा। और रूस का कहना है कि उन्होंने एक एंटीशिप मिसाइल का वहां पर एक स्टॉक किया गया था एक जगह पे, उस पर उन्होंने हमला किया है और एंटी शिप मिसाइल्स जो हार्पून मिसाइल्स है ये वहां पर स्टोर अगर था तो उनकी अटैक करने का इस चुक्ति में कोई बाधा नहीं है। तो ये यूनाइटेड नेशंस की तरफ से भी यूनाइटेड सेक्रेटरी जनरल ने कुछ आ, कहा था। इसके बाद यूनाइटेड नेशंस को कहना पड़ा कि this is not a part of the letter of the agreement. तो ये कहते हैं कि लेटर ऑफ the agreement तो नहीं है, इसका कोई स्पिरिट है। तो आप जानते हैं spirit, हाँ, स्पिरिट ऑफ the agreement क्या होता है वो तो हमें नहीं मालूम और वो कहाँ तक जाता है, क्योंकि ओडेसा में कोई युद्ध विराम की कोई भी इस तरह से चुक्ति नहीं है।
इंटेंट ऑफ the
ये सिर्फ ग्रेन एक्सपोर्ट की इंफ्रास्ट्रक्चर जहाजों को अटैक नहीं करेगा रूस, ये इस संधि में, इस चुक्ति में है। और जहां तक रूस का कहना है, हमने एक युद्ध जहाज का अटैक किया और हमने एक हार्पून सॉरी जेवेलियन मिसाइल का एक स्टोरेज था उसको अटैक किया। अगर रूस सही कहता है और जो तस्वीर हमारे पास है जो देखने को पब्लिक डोमेन में है, उससे ये भी लगता है कि ये बात तो सही है कि जहां पर ग्रेन स्टोरेज था वहां पर कोई अटैक नहीं था और जहाजों पर कोई अटैक की बात नहीं हुई। तो ये जब बातें की जाती है, अब जानते ही है एक इंफॉर्मेशन वार भी चल रहा है Ukraine में, सिर्फ युद्ध नहीं चल रहा है, वो जंग को लेकर बहुत तरह तरह के अफवाहें से लेकर खबर दी जाती है।
जी।
तो ये क्या स्लांट, क्या ट्विस्ट होती है खबरों की, वही भी एक इंफॉर्मेशन वार का एक पार्ट है।
तो एक बात तो साफ होती है कि जो समझौता हुआ था अनाज के लिए, गेहूं के लिए, वो अभी है और जो खबरें हैं उस हिसाब से उस पर कोई बाधा नहीं पड़ी है। इसी के साथ जो दूसरी खबर आ रही है europe से और जिसे लेकर काफ़ी चिंता जताई जा रही है कि जो रूस से गैस जाती है उसकी आपूर्ति में और ज़्यादा बाधा आई है। Nord Stream में जो हमने पहले भी जिस पर चर्चा किया था कि उसकी बाधा जो आई है, जो मेंटेनेंस का पूरा का पूरा मामला आया था, आज की तारीख में क्या स्थिति है और जिस तरह से पूरा का पूरा Europe गहरी चिंता में है गैस को लेकर, क्या वह जो चिंता है वह कुछ रिफ्लेक्ट होगी जब सैंक्शंस को हटाने की बात हो रही है उसमें भी?
देखिए, सैंक्शंस जो यूरोपियन यूनियन ने अमेरिका के साथ मिलके, ब्रितानिया के साथ साथ मिलके जो लगाया है रूस पे, उसमें कोई शिथिलता नजर नहीं आ रहा है। वो फाइनेंशियल फाइनेंशियल सैंक्शंस हैं और इसके साथ साथ उन्हें तीन सौ बिलियन डॉलर जो रूस की पैसा उनके बैंकों में जमा था उसको उन्होंने अभी तक तो जब्त कर लिया है। तो वो क्या वापस करेंगे नहीं करेंगे, उसका क्या होगा, उसकी कोई बातचीत भी नहीं हो रही है। दूसरी बात, यूरोपियन यूनियन ने खुद घोषणा कर चुके हैं कि इस साल के बाद दो हज़ार तेईस पे वो रूस से तेल, गैस, कोयला लेना बंद कर देगा। तो अगर आपने ये घोषणा कर चुके हैं, आपने यूनिलैटरल सैंक्शंस लगाए हुए हैं उनकी बैंकिंग बैंक्स पे, उनकी और भी कंपनियों पे, तो रूस का कोई उसमें बड़ा स्टेक नहीं है कि यूरोपियन यूनियन को एक बड़ा मार्केट मान के चले। उनके लिए अब मार्केट है रू, रूस के मार्केट अगर देखें तो चीन है, भारतवर्ष है और भी दूसरे मुल्क है जो उनके सैंक्शंस को न मान के अपना तेल और कोयला खरीदने का काम, ये तो गेहूं, फर्टिलाइजर इनका खरीदने का काम वो चालू रख रहे हैं। उनके फाइनेंशियल सैंक्शंस को वो उस तरह से मान नहीं रहे। तो ये देखते हुए रूस का कोई स्टेक नहीं है कि यूरोपियन यूनियन में वो लगातार गैस सप्लाई करे जैसे यूरोपियन यूनियन चाहे, और जब ना चाहे तब वो बंद कर दे। वो कह रहे ठीक है, आप अगर गैस और तेल पे खेलना चाहते हो हम भी खेल सकते हैं, कितना गैस आपको देंगे नहीं देंगे आपके ऊपर नहीं है, हमारे ऊपर भी निर्भर करता है। और उसका दाम जो है इस वक्त काफी बढ़ चुका है। तो रूस के ऊपर जो सैंक्शंस है, अब लगता है कि रूस की जो तेल और गैस और कोयले के जो एक्सपोर्ट है उससे लगता है उनको पहले से ज्यादा पैसा मिल रहा है। और वो अगर गैस आधा भी कर दे, एक तिहाई भी कर दे, तो भी उनको उनको ज्यादा पैसा मिलेगा पहले से। अब देख लीजिए, इस वक्त गैस के दाम तिगुना हो चुका है, करीब करीब तीन सौ परसेंट तो पहले से हो चुका है, दो एक सौ अस्सी परसेंट एक सौ नब्बे परसेंट की बढ़ोतरी है। इसके मतलब अगर एक तिहाई गैस भी यूरोपियन यूनियन को रूस देता है तो उसका पहले जितना पैसा मिलता था उतना ही पैसा मिलेगा। तो वो वो रूस खुद देख सकता है।
तो बहस जो चल रही है वो एक लीगल बहस चल रही है कि टरबाइन Nord Stream वन की टरबाइन जो है उसकी रिपेयर करने की जिम्मेदारी Germany पे है। सीमेंस की टरबाइन है, पुरानी एक्चुअली रोल्स रॉयस की टरबाइन थी जो रोल्स रॉयस डिवीजन सीमेंस ने खरीद लिया था। तो वो जाता है कनाडा में आपका रिपेयर होने के लिए, उसको रिफर्बिश करके चीज़ों को भेजना पड़ता है वापस। तो वो कनाडा में करीब एक महीना के लिए वो पड़ा था। अब कनाडा इसकी प्रेशर में आके भेजा तो है, पर भेजने से भी नहीं होता, उसकी बहुत सारे कागजात है देखने पड़ेंगे, टेस्ट करनी पड़ती है। मेरा तो आप जानते ही ऊर्जा का फील्ड में मैं इंजीनियर रहा बहुत साल तक, तो ये ऐसा नहीं कि पंखा लगा देने का है, टरबाइन फिर वापस लाने का बहुत सारे चीजें करनी पड़ती है, टेस्ट के साथ साथ देखनी पड़ती वाइब्रेशन क्या है, तभी आप उसको पाइपलाइन में चालू कर सकते हो, एक part of the pipeline system मान के।
जी।
तो उसमें कितना दिन लगेगा, कितना हफ्ते लगेंगे, वो अलग बात है। और उसके कागजात भी सही आने चाहिए, वो कागजात जब तक नहीं आएगा तो Russia को उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकता है कि उनको देखना है सचमुच रिपेयर हुआ नहीं हुआ है।
और दूसरे टरबाइन का भी मामला है, दूसरे टरबाइन के बारे में भी कहा जा रहा है कि दूसरा टरबाइन भी मेंटेनेंस पे जाना है।
हर टरबाइन का अवधि होता है जिसके बाद उसको आपको मेंटेनेंस करना पड़ता है, कुछ चीजें बदलना पड़ता है, फिर उसको आप लगा सकते हो जिसके जगह जहां पर वो था। तो उसके लिए दूसरा टरबाइन का भी अवधि खत्म हो चुका है, जिसके बाद उनको उसके रिपेयर या उसका मेंटेनेंस चाहिए। तो इसीलिए रूस ने कहा कि ये टरबाइन हमारे पास है नहीं, दूसरा टरबाइन को हमें अभी इस वक्त रिटायर करना पड़ेगा जब तक उसकी मेंटेनेंस नहीं होती। उसकी मेंटेनेंस शेड्यूल होती है, उस मेंटेनेंस के शेड्यूल के मुताबिक उसकी मेंटेनेंस पे जाना है। इसीलिए हमारा गैस का मा, जितना मात्रा हम भेज रहे थे उससे हमको कम करना पड़ेगा। अगर आपको और गैस चाहिए तो Nord Stream टू लागू है इस वक्त, वो आप गैस उससे ले नहीं रही है।
जो स्क्रीन पे जो मैप है जो मैप है उसमें दिखाई भी दे रहा है, बिल्कुल बगल से जा उससे Germany तक का जो Nord Stream टू है। जी
Nord Stream टू है वो पूरी कैपेसिटी टेस्ट हो चुकी है, सब कुछ पास हो चुका है। जर्मन सैंक्शंस के वजह से Nord Stream टू इस वक्त चालू नहीं है। इसके साथ साथ यमल पाइपलाइन है जो पोलैंड से आता है, उसको पोलैंड ने बंद कर दिया है, बल्कि Germany से वो रूसी गैस वो आमदनी कर रहा है। एमएल पाइपलाइन से जो एमएल पाइपलाइन से जो आमदनी करता था वो उसको बंद कर दिया है। इंपोर्ट वो Germany से कर रहा है इस वक्त। वो
प्रबीर, अगर हम आप चाहें कि आज की तारीख में तकरीबन कितनी कटौती है, क्योंकि उसको लेकर चालीस फीसदी पहले बात थी, आज की तारीख में जो पूरा टरबाइन और फ्लो की बात है तो कितनी गैस कम जा रही है Germany Nord Stream के?
वन की इस वक्त तीस प्रतिशत गैस ही जा रही है, सत्तर प्रतिशत कम जा रही पहले से। पर इसका ये नहीं है कि गैस की रिक्वायरमेंट Germany की पूरी नहीं हो रही है। सवाल ये है कि Germany चाहता उसका स्टोरेज जो अभी साठ परसेंट स्टोर पे है उसको विंटर में उसको सौ परसेंट या अस्सी परसेंट के ऊपर करना है, तो सरप्लस नहीं जा रहा है। और जितना गैस Germany पोलैंड को भेज रहा है रूस के मुताबिक वो सही नहीं है, क्योंकि पोलैंड डायरेक्टली खरीद नहीं रहा है, Germany के थ्रू खरीदने खरीदना चाहता है। तो ये जो है रूस इसीलिए भी उसको कम करना चाहता है Germany को गैस, ताकि अपना जरूरत पूरा करे। आप आपका स्टोरेज भरपाई ना कर पाए, आप जितना है उतना ही रहेगा, साठ परसेंट स्टोर है, बहुत कम नहीं है। और आप पोलैंड को गैस नहीं दे सकते या Ukraine को आप गैस नहीं दे सकते जो आपके कोटा से Nord Stream वन में जा रहा है। ये भी इसका एक अंदरूनी खेल आप कह सकते हैं जो परोक्ष रूप से कोई नहीं कह रहा है, पर ये भी इस गेम में शामिल है। तो सवाल ये है कि europe के लिए, सिर्फ Germany के लिए नहीं, europe के लिए, फ्रांस को छोड़ के, पोलैंड को छोड़ के, क्योंकि वो कहता है कि मैं तो अलग जगह से लोट लेता हूँ, पर ये सब छोड़ के europe के लिए एक भारी समस्या है।
जी
इसीलिए उन्होंने कहा कि पंद्रह प्रतिशत हम गैस की कंजम्पशन कम करेंगे, लोग जरा ठंडे ठंड को कैसे गुजरना,
हाँ, राशनिंग राशनिंग करने की बात है, आ, सारा एक पूरा गाइडलाइन उन्होंने अपनी जनता के लिए जारी कर दिया है।
हीटिंग को कम करें, नहाए कम, बहुत सारे चीजों में उन्होंने कहा है। तो सवाल है कि ये जंग जो है रूस को नहीं europe को भी काफी काट रहा है, वो साफ है। Ukraine क्या करेगा या कैसे गुजरे इस, इस दौरान गुजरेगा ये मालूम नहीं है कि Ukraine का पाइपलाइन से भी गैस चलना इस वक्त बंद है और Ukraine जो पहले करता था उसका एक गैस ले लेता था वो इस वक्त नहीं हो सकता है। Germany का कोटा से फिर ले सकता है, ये जरूर है। तो वहां पर भी ठंड में कैसे Ukraine गुजरेगा ये भी देखने की बात है। तो ये बात तो जरूर ये है कि रूस दबाव डाल रहा है, अगर आपको गैस चाहिए Nord Stream टू से ले लीजिए, नहीं चाहिए तो भोगतिए।
जी, तो एक बात बहुत साफ ही, कोई हल दिखाई नहीं दे रहा है और दोनों तरफ जो ये पॉलिटिक्स है इसकी सैंक्शंस पर अभी तक europe या यूरोपियन यूनियन कोई ढीला रवैया अख्तियार करते नजर नहीं आ रहे।
नहीं, उसका उल्टा है। ये तो कह रहे हैं कि हम आपका तेल का दाम भी अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में हम निर्धारित करेंगे, सबको कह देंगे इससे ज्यादा पैसा नहीं देना, हम दूसरों को दे सकते हैं पर रूसी गैस तेल को नहीं देंगे। तो ये तो एक क्या कहेंगे मार्केट विरोधी घोषणा है कि हमारी इतनी औकात है कि दूसरों दूसरे किस दाम से बेचेंगे या नहीं बेचेंगे हम उसको तय करेंगे। तो लगता है कि अभी भी वो कुछ और जगत में, दुनिया में है और उस दुनिया से कब वो धरातल में पहुंचेंगे वो देखने की बात है।
आ, शुक्रिया प्रबीर।
दोस्तों, हमने देखा कि हमारे पड़ोसी देश Sri Lanka में किस तरह से जन आंदोलन खड़ा हुआ। वहां का जो पूरा का पूरा शासन तंत्र था, वहां के जो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री थे, राजपक्षे पूरा परिवार था, उसने जिस तरह से Sri Lanka को भीषण आर्थिक तबाही में डुबो दिया, उसके खिलाफ जब Sri Lanka की जनता उठ खड़ी हुई तब वहां के राष्ट्रपति को भागना पड़ा। गोटाबाया राजपक्षा भागकर सिंगापुर पहुंचे। इस समय वह सिंगापुर में हैं। और वहीं हमने देखा कि जो जन आंदोलन पूरे Sri Lanka में फैला था वह एक मुकाम तक पहुंचा, क्योंकि उसका नारा था गोटाबाया गो होम। और वहां पर जब राष्ट्रपति भाग खड़े हुए, पूरी की पूरी जो राजनीतिक व्यवस्था है वो चरमरा गई। उसके बाद नई अंतरिम सरकार बनी। लेकिन जब सरकार बन रही थी, Sri Lanka की संसद में जिस तरह से गोटाबाया राजपक्षे की जो पार्टी है उसका दबदबा है, उसका बहुमत है, तब यह आशंका जताई जा रही थी कि पीछे से गोटाबाया राजपक्षा इस नई सरकार को कंट्रोल करेंगे। और Sri Lanka के कैबिनेट प्रवक्ता गुनावर्धना ने जब बताया कि गोटाबाया राजपक्षे वापस Sri Lanka आएंगे, तो तकरीबन ये सारी आशंकाएं बहुत मूर्त रूप धरने लग गई हैं, क्योंकि हम सब ने देखा कि जितना तगड़ा जन आंदोलन था उसकी प्रतिध्वनियां Sri Lanka की संसद में नहीं सुनाई दी। जिन अठारह मंत्रियों को दोबारा Sri Lanka में बनाया गया, वे सब गोटाबाया राजपक्षे के समय भी मंत्री में थे, यानी कैबिनेट तकरीबन वही की वही रही, बड़े पैमाने पर कोई तब्दीली नहीं हुई। आंदोलनकारी विक्रम सिंघे के पद हासिल करने पर भी विरोध जता रहे थे, क्योंकि बहुत गहरी आशंका है कि राजपक्षे परिवार, जिसने बहुत क्रूरता से Sri Lanka में दमन का इतिहास रचा है, वह किसी न किसी तरह से सत्ता को दोबारा हासिल करेगा। और यह जो नया डेवलपमेंट है यह इस आशंका को और बलवती कर रहा है। दोस्तों, चाहे Sri Lanka हो, Ukraine युद्ध हो या फिर Myanmar, वे सब एक चीज को बता रहे हैं कि युद्ध और हिंसा करने वाली जो शक्तियां हैं वह जल्दी से हार नहीं मानती हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि विश्व कूटनीति पर पैनी निगाह बनाए रखना, उन खबरों तक पहुंचना जिनके बारे में बातचीत बहुत कम होती है, और यह सब हम आपकी मदद से करते हैं। देखिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए NewsClick, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।